नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Natural Gas के नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट की। एक की तो एक्सपायरी आज है, पर उसकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट की। यहाँ देखिए, यहाँ पर आप क्लियर कट देख सकते हैं नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। तो नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं जो जून में एक्सपायर होगा, 25 जून की जिसकी एक्सपायरी है। एक की तो आज ही एक्सपायरी है 26 मई की। कन्फ्यूज़न में कुछ ना रहें आपके माइंड में, तो इसलिए मैं आपको पहले ये चीज़ बता के चल रहा हूँ। और Natural Gas पे मैंने अभी आ, दो दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि 145 अगर ये ब्रेक करता है, 145.50 अगर ये ब्रेक करता है तो बहुत अच्छे चांस हैं Natural Gas के नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में बाइंग के लिए। तो वो बिल्कुल एग्जैक्ट इसका ये हाई था। इसके बाद मैंने ये बताया था, यहाँ पर तब ये ट्रेड कर रहा था, तब मैंने बताया था कि Natural Gas में 145 अगर ये फिर से ब्रेक करता है ये लेवल को तो बहुत अच्छे चांस हैं इसमें बाइंग करने के लिए। और नीचे में दोनों मैंने ऑप्शन बताया था कि अगर नीचे में ये 140 रुपीज़ अगर ये ब्रेक करता है तो बहुत अच्छे चांस हैं सेलिंग के लिए। दोनों ही ऑप्शन थे। मार्केट बीच में ट्रेड कर रहा था, कल मार्केट ओपन हुआ था, मार्केट नीचे थोड़ा सा रेंज में रहकर क्लोज हो गया, ना इसने ऊपर का लेवल ब्रेक करा ना नीचे का। आज जैसा कि हम देख देख रहे हैं कि मार्केट ने इस थोड़ा साइडवेज ट्रेड करके एक इसमें अभी एक जंप आनी शुरू हुई है थोड़ी देर पहले, और इसने 145.50 का लेवल बहुत इजीली ब्रेक कर दिया है और इस टाइम में 146.80 पे ट्रेड कर रहा है। तो अब हम बात करते हैं कि अब हमें क्या करना चाहिए, किस तरीके का। देखिए, मुझे नहीं पता कि कितने लोगों ने इस वीडियो को देख के इस ट्रेड में एंटर किया होगा या नहीं किया होगा, पर अगर वो एक सिंगल ट्रेडर भी ऐसा है जिसने मेरे वीडियो को देख के ट्रेड किया है तो इस उसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अगर आपने एंटर किया है तो आप किसी एक पोजीशन से, वही चीज़ है जो मैं हर अपने वीडियो में रिपीट करता हूँ, आप एटलीस्ट टू पोजीशंस में एट ए टाइम एंटर करेंगे। दो की पोजीशन आपकी हमेशा होनी चाहिए। अगर आपने एक में यहाँ पर एंट्री ली थी तो एक का आप प्रॉफिट कहाँ एग्जिट बुक करेंगे कहाँ नहीं करेंगे वो आप पर डिपेंड करता है। आपने यहाँ बुक कराओ, यहाँ बुक कराओ, यहाँ बुक कराओ, या फिर और थोड़ा वेट कर रहे हैं उसे बुक करने के लिए। अल्टीमेटली मार्केट अभी आपके फेवर में ही है, कोई प्रॉब्लम कहीं से कहीं तक नज़र नहीं आ रही। आज इसकी एक्सपायरी भी है, तो मुझे लगता नहीं कि एकदम से मार्केट में अब कुछ टर्न होगा कि जैसे एकदम से Natural Gas गिरने लग जाए या कुछ ऐसा आ जाए। मार्केट को बहुत अच्छा सपोर्ट मिला है, वो अभी मैं आपको चार्ट में दिखाऊंगा।
बहुत अच्छा सपोर्ट मिला है। और इस टाइम आपका जो स्टॉप लॉस है वो है 141। देखिए आपके जो बाइंग लेवल है उससे सिर्फ साढ़े चार रुपये नीचे है, जो जनरली आप एक रैंडम ट्रेड भी अगर आप Natural Gas में लेते हैं तो साढ़े चार पॉइंट आप बहुत इजीली दे, देख लेते हैं। तो साढ़े चार पॉइंट का आपका एक्चुअल स्टॉप लॉस है जहां पर आपको पोजीशन से एग्जिट करना है। ये मैं अभी की बात कर रहा हूँ जब मार्केट यहाँ ट्रेड कर रहा है, थोड़ी और ऊपर जाएगा फिर हम देखेंगे कि कहाँ कंसोलिडेट करता है, कौन सी ट्रेंड लाइन है, कौन सी हॉरिजॉन्टल लाइन है, कहाँ सपोर्ट मिल रहा है, कहाँ रेजिस्टेंस मिल रहा है, उन सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। पर फिलहाल 141 का आप स्टॉप लॉस लेके इस कॉन्ट्रैक्ट में आप बाइंग की पोजीशन में एंटर रह सकते हैं। ठीक है, ये तो मैंने अभी 15 मिनट का चार्ट ओपन किया हुआ था तो मैंने आपको ये चीज़ें बताई। दूसरी चीज़ आपको 15 मिनट के चार्ट से ही मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि आप ये देखेंगे कि इन लेवल्स पे इसमें एक बाइंग आनी शुरू हुई, सॉरी सपोर्ट मिलना शुरू हुआ था। इन्हीं लेवल्स को इसने आगे कंटिन्यू करा, यहाँ पर इसे सपोर्ट मिलता रहा और ये नीचे जाने की बजाय इसने एक ऊपर को टर्न लिया और ये लेवल इसने ब्रेक कर दिया और अब मार्केट ऊपर सस्टेन करेगा। इन लेवल्स को अगर ये ब्रेक करती है Natural Gas तो ही हम इससे एग्जिट करेंगे, वरना बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी में हमने एंटर किया है। प्रॉफिट प्रॉफिटेबल है, कितना प्रॉफिट आप इससे अर्न करेंगे वो हम आगे देखते रहेंगे। आप पोजीशन को एज it is आप होल्ड करके रखिए, कैरी करके ले जाइए जब तक इसमें 141 का लेवल ब्रेक नहीं होता। और जितना ऊपर जाएगा हम, हम कोशिश ये करेंगे कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बुक करें। और एक चांस ये भी लग रहे हैं कि अभी जैसे इसमें करीब चार साढ़े चार रुपये की शायद तेज़ी आ चुकी है और वो तेज़ी शायद दस रुपये की ही आज हो सकती है। एक एक्सपेक्टेड वैल्यू लेके चल रहा हूँ मैं, बहुत ही रैंडम है और बेस सिर्फ इसका एक ही लग रहा है मुझे कि जो मार्केट है वो जिस तेज़ी से ऊपर बढ़ना शुरू हुआ है ये शायद एक सौ बावन के लेवल तक भी आ सकती है Natural Gas. तो फ़िलहाल इसे बहुत अच्छा ब्रेकआउट मिला है। यहाँ पर हम एक घंटे के चार्ट पे देखेंगे कि ये इस तरीके का कुछ इसने कर्व बनाया है और ये यहाँ से ही इसने ऊपर जाना शुरू करा है। देखिए बहुत जल्दबाजी में बहुत छोटा सा प्रॉफिट हम लेके निकल जाते हैं, पर बहुत अच्छे अच्छे प्रॉफिट हम छोड़ देते हैं। अब इसका जो नेक्स्ट जो मेजर रेजिस्टेंस लेवल है वो यहाँ पर इसे मिलेगा। तो दो चीज़ें हैं, आप पार्शियल प्रॉफिट कहाँ बुक करते हैं कहाँ नहीं करते, पहली चीज़ वो देखने की होगी और दूसरी ये देखने की होगी कि ये जो Natural Gas ऊपर बढ़नी शुरू हो रही है इसे क्या यहाँ पर फिर से रेजिस्टेंस मिलेगा या नहीं मिलेगा, या इससे पहले ये नीचे उगाना शुरू करेगी और जहाँ नीचे उगाना शुरू करेगी या हमें थोड़ा सा रिस्क लगेगा वहाँ पर हम इसकी पोजीशन से एग्जिट कर जाएंगे। तो फ़िलहाल Natural Gas में और कुछ खास नहीं है।
आज की एक्सपायरी होनी है, कहाँ पर होती है कहाँ नहीं होती, ये हम देखेंगे। और इसी के साथ अभी Natural Gas पे मेरा यही वीडियो था। बने रहिए मेरे साथ, सब्सक्राइब करिए Market Report, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और इसी तरीके से मैं वीडियो बनाता रहूँगा। देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।